अधियों सुद्रेंट क्लास फूर्थ सब्चिक्ट आपका कंप्यूटर्स आफ्टर हाफिल एक्जामेनेशन के बाद हम अपना स्टार्ट करेंगे न्यू लेस्न कॉपीज आप लोगों को मिल चुकी हैं यहाँ पर देखे थर्ड लेस्न तक हम अपने हाफिल एक्जाम में कं इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे लेस्न हमारा हमारा फूर्थ एमस पेंट हम करेंगे तो यहाँ देखे पेच अमबर आपका थर्ड नाइन फूर्थ लेस्न आपका एमस पेंट आइं मेंड दिस ड्राइंग ऑन कंप्यूटर एंड फिल इट विप कलर टू अब देखे आ आप ड्राइंग करते हैं तो यह आप अपनी ड्राइंग बुक में क्या करते हैं कॉपी में उसको ड्राइंग करते हैं फिर उसके बाद क्या करते हैं उसमें डिफेंट डिफेंट एकॉर्डिंग तु यू आप क्या करते हैं उसमें कलर्स आप करते हैं फिल करते हैं कलर से मेंद से तरी की सेथे, कंप्यूटर में भी कैसे करते हैं वो हम दिखेंगे क्लरिंग करेंगे तो देखें आपे MS Paint is a computer program using which we can make attractive drawings on computer using paint these drawings can be filled with attractive colors अब आप जब drawing करना चाहते हैं computers में तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा MS Paint जो program है उसे open करेंगे आप उसमें आप बहुत अच्छी अच्छी drawings बना सकते हैं computer में जिस वी तरह कि क्या आपको drawing बना ले आपने practical भी किया था previous class में तो आप क्ये कर सकते हैं बहुत अच्छे चीमार क्लर भी इसमें क्या कर सकते हैं अपने recording बहुत संदर संदर कर सकते हैं उसमें आप आप फिल कर सकते हैं किसका यूज़ करते हुए MS Paint में अब MS Paint स्टार्ट कैसे करेंगे आप कैसे उसको उपन करेंगे आप तो सबसे पहले आपने क्या करने हैं आप देखें स्टार्टिंग MS Paint कैसे स्टमाल करेंगे क्या स्टैप्स हैं इसके perform the following steps to open the paint program paint program की window open करने के लिए आपको कुछ steps को follow करते जाना है सबसे पहले आप क्या करेंगे click करेंगे आप press करेंगे start button जैसे ही आप click करेंगे start button में तो क्या हो जाएगा आपके लिए इस तरकी क्या पर जोटी सी आपको window open हो जाएगी जिसमें आपको क्या मिलेगा आपको all programs आप click करेंगे आपने all programs में आप देखे all programs में आपने click क्या उसके बाद आपको यह देखे accessories में आप चाहेंगे जो सबसे उपर है आपका accessories में आप click करेंगे और accessories में जब आप click करेंगे तो इसमें आपको बहुत सारे क्या मिलेंगे, आपको programs आपको मिलेंगे तो आप अपने recording चाहिए, note pad है, word pad है तो आप अपने recording चाहिए, आपको excel है, power point है तो जो भी program आप चाहिए, आपको आप उस पे click करेंगे तो उसकी window आपके लिए क्या हो जाएगी, आपकी monitor screen पे आपके लिए appear हो जाएगी, आपके खुल जाएगी, तो यहाँ पे देखे हमको paint program चाहिए तो सबसे पहले हमने start button में click किया, उसके बाद हमने all programs में click किया इसके बाद हमारे पास accessories आई हमने उस पे click किया and then fourth step में हमारे पास हमने क्या क्या, paint program को हमने क्या क्या, click क्या उसके बाद हमारे पास यह क्या आगई, इस तरह की क्या आगई हमारे पास window open हो गई यानि कि paint program के आपके window open हो गई तो आप इसको इतना करेंगे आज practical जिन बच्चों के घर में computers हैं या laptop है आप इतना function करेंगे, जो आपका paint program है, उसे आपने क्या करना है, आज सिर्फ आप क्या करेंगे उसको open करना देखेंगे कि किस तरीके से आप उसको क्या करेंगे, paint program की window आप क्या करेंगे, monitor screen पे आप उसे खोलेंगे तो आज किला आपको इतना ही करना है, so thank you class